हेलो आप सब लोग ठीक होंगे एक्चुलाज मैं बना रही थी खोफते अंडे तो मैंने सोचा कि मैं आज ये रेसिपिया प्लों के साथ शेयर करती हूँ ठीक है तो मैं उसमें जो सारे इंग्रेजिटिंट यूज करूँगी वह मैं आपको दिखाते हैं तो सबस्क्राइब कर दो जो मेरे सीपिस को लाइक करते हैं तो रॉप कि यह वाली रेसिपी अच्छी लगेगी वेड़ी इजियरए वरी सिम्पल तो चले फिर स्टाट करते हैं ठीक ना तो मैं चने का पाउडर डाल रही हूँ, ना मैं ग्राम फ्लार मतलब के बेसन डाल रही हूँ, मैं बिलकुल बनाओंगे इन सब चीजों के इलावा ठीक है ना, इन चीजों को मैं नहीं डालूँगे उसमें, और आप खुद देखेंगे कि मेरे कौफते कितनी अच्छी त या दूसरा उसका टेस्ट बहुत अच्छा है, कि में में किसी किसम की स्मेल हो तो वो बिलकुल नहीं रहती है, उसके बाद मैं डालूँगे इसमें अजवाइन डालूँगे, फिर उसमें डालूँगे थोड़ा सा जीरा कुटा हुआ, फिर उसमें डालूँगे नमक ठीक ह और उसमें हम थोड़ी सी फिर डालेंगे कसूरी मैथी भी क्योंकि ये चीज़े डालने से क्या होगा कि उसके जो उसमें एक स्मेल है ना कीमे की वो चली जाएगी और साथ ही हमने दो स्पून डालने है जी गारलिक जिंजर पेस्ट के बिले संद रखके ठीक है इसको अच्छ का दो गूल लेंगे को अच्छी तरह तो इसतरह हम बॉल बनाएंगे उसके में जो मिन्स बॉल है और फिर हम सारी रख लेंगे तो चले मैं आपको बिता तहुं कि मैंने कैसे सारे इसके बनाए ठीक है तो यह आप देखे मेरे बिल्कुल मेरे जू कीमा था हमारा उसके मिन् दोट खोक का भी देखे ठीक है बहुत इजियस में सम टाइम होता है यह मैं आपको बताती हूं कि जब भी कभी मैं फिश या कीमा या मीट कुछ भी चिकन वगरा मैं यूज करूँ तो दो वो मेरे सर्फस को इसको टॉप को नहीं लगते लेकिन फिर भी मैं एंटि बेक्टेर यह कोफ्ते तो नहीं नहीं बना करते था लेकिन भी बनाती है और दूसी बात कभी हुआ हो तो फ्राइय करो लेकिन मैं कभी फ्राय भी नहीं करती मैं उसको इसमें जब मसाला रड़ी हो जाता है मैं उसमें ही इसको अपने जो मिंस बॉल है इनको मैं बनाती हूँ तो आप भी बनाए इन्शाला आपके सब जो भी खाएगा उसको बहुत पसान देंगे और इसका टेस्ट बिलकुल ऐसे लगता है जैसे हम देग बनाता कोफ्ते अंडेब बिलकुल वही टेस्ट है ठीक है सिंपल है अपने बस प्यास को क्या करना हिलका सा ब्राउन करना वही हम करते हैं ठीक है उसमें अपने चॉप टॉमाटो तो अगर आपके पास वह उसकी पेस्ट है जैसे पिसावा टॉमाटर होता है तो डाले नहीं तो आप इसमें छोटे-छोटे-छोटे काट के टुमाटर भी डाल दें दूसरा आप देख रहे होंगे कि इसमें बहुत कम है और में इसलिए बहुत कम डालती हूं क्योंकि जब हम उसमें कीमा अपने कॉफ्टे डालेंगे तो वह कीमा बहुत ज़्यदा और रिलीस करेगा जिसे आप देखेंगे कि एकदम पूरा इसकी पैन यह ओल से भरेगा तो मैं जब भी बनाती हूं मैं हमेशा कोशिश करती हू ना वो उसको पैन को लग रहा था तो बस इसमें क्या डाला लैसन डाला है मैंने नमक मेर्च खल दी फिर उसके बाद धनिया पाउडर डालें और ठीक है इसको अची तरह भून ली है फिर उसके बाद यह है जी के चार जो है ना टेबल स्पून इस अप टू यू ठीक है न अब उसके मताबिक चीज़ याड़ करो लेकिन क्योंके मैं बना रही हूँ वन केजी मिन्स के तो इसलिए मैंने इस पे चार टेबल स्पून योगर्ट डाली थी योगर्ट देखे बहुत इची तरह मिक्स होगी मसाला एकदम ब्यूटिफुल रडी हो गया अब मैं क्या कर अब सब जानते हैं कि हमें यूट्यूब ग्रोट चैनल ग्रोट करने के लिए आपकी बहुत बहुत जरूरत है ठीक है ना तो आप सब का प्यार है आप सब की महबत है अगर आप मेरे साथ दोगे तो मैं जरूर आगे तक जाओंगी और मैं पूरी कोशिश करती हूं कि चाह हैं तो प्लीज आप उन्हें थामजब भी दिया करें और कुमेंट सेक्शन में कुछ भी अगर आपको पूछने को बात करें तो यू फिल फ्री तो मुझे बात किया करें ठीक है ना तो बस यह है कि आप कोशिश करें कि आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें और मेरे वीडियो को लाइक भी किया करें यह देखें जैसे मैंने आपको कहा था कि और आप खुद देखेंगे कि पैन में बहुत सारा ओयल आजएगा वही हुआ जब यह सारा कुछ ड्राय हो गया कि माच्छी तरह यह बाइंडिंग होगी इ अब देख सकते हैं मैंने कोई शीज में नहीं डाली इस फूर्य अपने खीमे में यह जाम मैंने मैंस के बॉल्स बना थी तो देख लिए स्टिल जो जितने भी कौफते है वह कोई कोफ़ता बिल्कुल भी नहीं तूटा बिल्कूल वह ना फैसista को श्रूंड कर लिए साथ किसी के कोफ़ें जुट जाएं कोई वो क्या होता है किता है खास भी डालता है कोई कई लोग मेरी नानों थी वो डालती थी तो ये है कि कि जी फास जोड़ते ने आपके ने हैं बिलकुल भी निए तूटे और खुब्सूरत वैसे के वैसे रहे यह देखें युगर्ट ने भ को अच्छी तरह भूनोंगी ताकि यह जो इसका एकसेस वाटर निकला है यहां योगर्ट ने जो वाटर रिलीज किया वो सारा ड्राय हो जाए फिर हम इसमें एग एड़ अप करेंगे और साथ ही इसमें मैं फिर थोड़ा सा पानी डालूंगी ठीक है यह सब करते करते साथ ए अपने जितने जो मेरे एक थे उनको मैं ने छील लिया अब मैं कि करकिस में सारे डाल दूगी और फिर साथ ही मैं इनमें पानी डाल दूगी ताकि अच्छी तरह एक जो आना है इनमें भी उसका सालन का टेस्ट चला जाए तो यह हर कोई बनाता है हर कोई अपने घर में डि आप देख सकते हैं लेकिन फिर आज मैं ने सूचे चलो आज शी फिर से मैं अपने वीवर्स को बताऊं कि हम लोग इस इजी वे में भी बना सकते हैं बहुत यमी बनता है क्या कि जब आप इसमें यॉगर्ट डालते हो ना तो वो यॉगर्ट जब ड्राय हो जाती है उसके म जालने क्योंकि उससे कलर अच्छा जाता है हंडिया का तो यह कि अपेरिंस बहुत अच्छी चीज होती है तो बहुत अच्छी खुश्बवा रही थी तो यह देखे जी हमारे कौफते और अंदेत त्यार होगे बहुत मज़े की दिश बनती बहुत तेस्टी बनती बिलकु आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा ठीक है ना और गाईज आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्ट्राग्राम पर भी ठीक है वहाँ पर भी मैं डिफरेंट चीजे लगाती हूँ तो मैं उमीद करती हूँ कि आप लोग इसको ट्राई करोगे और मुझे जरूर बताऊगे ठीक है मेरे घर में सबने बहुत पसंद किया सबने बड़े मज़े सिखाया ठीक है तो अब ये है कि मैं इस उमीद के साथ के फिर दुबारा हूँगी चलती हूँ अपनी दौाओं में याद रखना लव यू आल बाबाई